बैंगलरू में महिला से रेप की आरोप में पांच बंगलादेशी नागर गिरफता गिरफतार किये गए बंगलादेशी उवकों ने हमले का वीडियो रिकॉर्ड किया और पिछले सप्ता सोशल मीडिया पर पोस्ट किया ओल्ड मदरास रोड के रामोलती नगर में एक महिला के साथ क्रूर मारपीट और गैंगरेप के मामले में गुरुवार को बैंगलरू में एक महिला सहित पांच बंगलादेशी नागरिकों को गिरफतार किया गया सामोहिक बलातकार और हमले का वीडियो पूर्वोत्तर भारत में वाइरल हो गया था जिसके बाद असम पुलिस ने बुद्वार को पांचों आरोपियों की तस्वीरें जारी की उन्होंने अपराद के बारे में जानकारी देने वालों को इनाम देने का भी वादा किया था गिरफतार किये गए आरोपियों में सागर उम्र 23 वर्ष, मुहम्मद बाबु सहिक उम्र 30 वर्ष, रिदौय बाबु उम्र 25 वर्ष, सभी बैंगलरू के निवासी और 30 वर्ष यह हैदराबाद निवासी हकील और महिला है, जिसकी पहचान पुलिस ने नहीं बताई बैंगलरू पुलिस ने कहा कि अपराद पिछले हफ्ते हुआ था, पीड़ता मानफ तसकरी की शिकारपतीत होती है सभी पांच आरूपी और बलातकार पीड़ता बंगलादेश ने हैं वार्दात बैंगलरू में हुई, उन्होंने शहर में वीडियो रिकॉर्ड किया और बाद में इसे ऑनलाइन साजा किया पुलिस ने कहा, गिरफतार किये गए बंगलादेशी विकॉर्ड ने हमले का वीडियो रिकॉर्ड किया और पिछले सब्ता सोशल मीडिया पर पोस्ट किया